दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में। तो मेरा जो sbi का न्यू क्रेडिट कार्ड था वो फाइनली डिलीवर हो चुका है। आज के वीडियो के अंदर मैं आपको इसको अनपैक करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि इसका जो पैकिंग है इसके अंदर क्या क्या आता है, इसके बाद मुझे कितनी लिमिट मिली है, तो सबके बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहिए। तो दोस्तों आपको ऑलरेडी पता होगा इसका पार्ट वन में बना चुका हूँ, जिसके अंदर मैंने आपको प्रोसेस दिखाई थी कि अगर आप एक छोटे से विलेज में रहते हो जहाँ पर sbi की जो ये सर्विस अवेलेबल नहीं है, वहाँ पर किस तरह से आप इसका जो क्रेडिट कार्ड है इसका अप्रूवल ले सकते हो। मुझे पहले साफ साफ मना कर दिया था कि आपको कार्ड कभी नहीं मिल सकता, फिर भी मैंने जो काफ़ी मेहनत करने के बाद ये कार्ड का अप्रूवल लिया है। कार्ड मेरे हाथ में है और पहले वीडियो के अंदर मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि मैंने क्या प्रोसेस की थी। तो ये जो कार्ड है इसके अंदर sbi की तरफ से जो एजेंट आता है इसने बहुत ही बड़े मिस्टेक की है, जिसकी वजह से मुझे बहुत ही कम लिमिट मिले है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखा देगा मेरा जो एग्जिस्टिंग एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है इसकी लिमिट फिफ्टी सिक्स थाउजेंड है। मैंने ये card card to card base apply किया था तो इसकी जो लिमिट है वो फिफ्टी थाउजेंड प्लस आनी चाहिए, लेकिन ये जो नया मेरा sbi का कार्ड है इसकी लिमिट मुझे only on twenty three thousand मिले। मतलब आप आधा लिमिट कह लीजिए तो भी चलेगा, क्योंकि sbi का जो एजेंट आता है आपके पास डॉक्यूमेंट वगैरह कलेक्ट करता है, इसने बहुत ही बड़ी मिस्टेक की है जिसके इसकी वजह से इसका जो लिमिट मुझे काफ़ी कम मिला है। तो क्या मिस्टेक है मैं आपको थोड़ी देर बाद बताता हूँ। सबसे पहले इसको हम अनपैक करते हैं, देखते हैं कि इस किस पर देखते हैं कि किस प्रकार का कार्ड आता है, किस प्रकार का पैकिंग आता है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखा देगा इस तरह का सिंपल जो कार्ड का पैकिंग आता है। कुछ टाइम पहले sbi card या तो एक्सिस बैंक वो आपको बहुत ही बड़ी फाइल सेंड करते थे जिसके अंदर काफ़ी सारे डिटेल्स होते हैं, लेकिन अब इसको काफ़ी कम कर दिया है। यहाँ पर आपका एड्रेस वगैरह होता है, एड्रेस वगैरह होता है जहाँ पर आपका ये कार्ड डिलीवर होता है। और यहाँ पर देखिए मेरा जो कार्ड है वो SimplyCLICK कार्ड है, क्योंकि मैं ज़्यादा ऑनलाइन शॉपिंग करता हूँ। अगर आप ऑफलाइन यूज़ करते हो कार्ड को तो आपको सिंपली सेव कार्ड चूज करना चाहिए। तो इसको मैंने ऑलरेडी अनपैक कर दिया है। तो यहाँ पर इसको हम सिंपल इसके अंदर जो भी डॉक्यूमेंट मिलते हैं इसको निकाल कर मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक आपको लेटर मिलेगा जिसके अंदर सब कुछ डिटेल में लिखा होगा कि आपकी जो लिमिट है वो आपको कितनी मिली है। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी थ्री थाउजेंड मैंने आपको बताया, इस तरह से काफ़ी कम लिमिट मुझे मिली है, जो मेरे कार्ड के हिसाब से मुझे लिमिट नहीं मिली। लेकिन ये जो कोई इशू नहीं है, चलेगा। मुझे जो इतना कुछ खास मैं यूज़ नहीं करता हूँ कार्ड का, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सबसे पहला लेटर जिसके अंदर आपका कार्ड रहता है। इसके बाद इसके अंदर सब कुछ जो डिटेल में लिखा है कि आपको अमेज़न का वाउचर मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको किस तरह से पिन वगैरह जनरेट करने हैं, ये सभी प्रकार की डिटेल है। तो ये लेटर को यहाँ पर हम ओपन करते हैं, जिसके अंदर हमारा कार्ड है। यहाँ पर हमारा कार्ड इसके नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ये जो कार्ड है इसके नीचे मेरा नाम लिखा है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। और ये सिंपली क्लिक कार्ड है वीज़ा प्लेटफॉर्म का। इसके बाद दोस्तों इसके बेनिफिट्स और एनुअल चार्जेस के बारे में बात करते हैं तो आपको इस प्रकार का टेम्पलेट इसके साथ में मिलता है, जिसके अंदर डिटेल में लिखा है। यहाँ पर आप पीछे देखोगे तो अगर आप तो यहाँ पर जैसे आपका कार्ड अप्रूवल होता है तो आपको यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अमेज़ोन का वाउचर मिलता है, जिसकी मदद से आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो अमेज़ोन में फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक की। तो मतलब कि जो आपका एनुअल चार्ज है फोर नाइन नाइन वो आपको रिवर्स मिल जाता है, और जो फर्स्ट ईयर है आपका वो बिल्कुल फ्री में है। इसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप एक लाख से दो लाख तक स्पेंड करते हो ऑनलाइन आपके कार्ड से तो आपको दो हज़ार का गिफ्ट वाउचर मिलता है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसके बाद रिवॉर्ड पॉइंट्स की बात करें तो sbi के कुछ जो खास पार्टनर हैं, अगर वहाँ पर आप कार्ड का यूज़ करते हो तो आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। दूसरी जगह पर मतलब कि सभी जगह पर ऑनलाइन आप यूज़ करोगे वहाँ पर आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए एवरी हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करोगे तो आपको वन रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए फ्यूल जो चार्जेस है इसके अंदर भी आपको यहाँ पर रिवॉर्ड पॉइंट्स वगैरह, इसके अंदर भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा बेनिफिट्स मिलता है। अगर आप यहाँ पर एक लाख से ज़्यादा जो स्पेंड कर दे तो आपके कार्ड में से, तो आपका जो एनुअल फ़ी है वो रिवर्स हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखा देगा साफ साफ लिखा, तो ये इसके खास बेनिफिट है। इस तरह से इसका ये सिंपल अनपैकिंग था। तो दोस्तों आपने इसका अनपैकिंग देख लिया और मैंने आपको बताया था कि मैं आपको थोड़ी देर बाद बताता हूँ कि जो sbi का एग्जीक्यूटिव आता है डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने के लिए, इसने क्या मिस्टेक की थी। अब देखिए जब मैंने अप्लाई किया था, डॉक्यूमेंट मैंने दिए थे, तब मैंने कहा था कि मुझे कार्ड टू कार्ड अप्लाई करना है ताकि मुझे लिमिट ज़्यादा मिल सके। अब देखिए एजेंट ने क्या किया कि जब फॉर्म फिल करते हैं sbi card का, तो वहाँ पर मेरा कार्ड मेरे S B I saving account base apply कर दिया। तो अब देखिए मेरा जो sbi का अकाउंट इसको मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, इसलिए इसकी लिमिट मुझे काफ़ी कम मिली है। जो मैं लकी हूँ, वरना मेरा कार्ड अप्रूव भी नहीं होगा, क्योंकि मैं sbi का जो अकाउंट है इसको यूज़ ही नहीं करता, इसके अंदर ट्रांजेक्शन नहीं करता, बस ऐसे ही मेरा अकाउंट रहता है। इसके बाद मैंने एजेंट का कांटेक्ट किया और उसको पूछा कि भाई आप तो कह रहे थे कि लिमिट आपको इतनी मिलेगी, तो लिमिट मुझे इतनी कम क्यों मिली है। तो वहाँ से मुझे बताया गया कि जो अभी टाइम ठीक नहीं चल रहा है कोविड नाइन्टीन का, तो इसलिए हम लोग जितने भी जो न्यू कार्ड इशू होते हैं इसको हम कम ही लिमिट दे रहे हैं। सिक्स मंथ के बाद आपकी जो लिमिट है आप इसको इंक्रीज़ कर पाएंगे। आपको आपके इनकम प्रूफ को शो करना होगा, मतलब कि I T R वगैरह आप शो करोगे तो आपकी लिमिट इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन ये एजेंट का कहना था, मुझे हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि एजेंट की मिस्टेक की वजह से मेरा जो कार्ड है इसकी लिमिट मुझे काफ़ी कम मिली है, क्योंकि मेरा कार्ड अकाउंट बेस अप्लाई हुआ है। वेरिफिकेशन कॉल आया था लास्ट, इसमें भी मुझे पूछा गया था कि आप अपने सेविंग अकाउंट में कितना बैलेंस रखते हो वगैरह, तो तभी मुझे पता चल गया था कि मेरा जो कार्ड है वो अकाउंट बेस अप्लाई हुआ है, card to card base apply नहीं हुआ है। ये बहुत ही जो छोटे छोटे मिस्टेक होती है इसका आपको ध्यान रखना है। जब भी आप कार्ड टू कार्ड अप्लाई करो तो आपको दो तीन बार आपके एग्जीक्यूटिव को कहना है कि मुझे कार्ड टू कार्ड he apply करना है, अकाउंट बेस अप्लाई नहीं करना है। क्योंकि जब भी आप फॉर्म फिल करते हो तो आपको पूछते हैं कि आपका sbi का सेविंग अकाउंट नंबर क्या है वगैरह, तो तभी ये मिस्टेक हो जाती है और इस तरह से इसकी जो लिमिट है वो काफ़ी कम मिलते हैं। वैसे मैं क्रेडिट कार्ड का ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, रिचार्ज वगैरह करता हूँ, इसके बाद डोमेन वगैरह परचेस करने होते हैं तो इस केस में मैं कार्ड का यूज़ करता हूँ, तो कोई कोई इशू नहीं है लिमिट के साथ, इतनी लिमिट मेरे लिए परफेक्ट है। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। I hope कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this video.